इसे क्या कर रहे वाई आड़े कुछ ऊस्ते चार्य होता है कर रहें हम पानी ... त्बसक्टरो आप देख सकते हैं यह मैं किस प्रकार काष्च्रा हिए व्या पुड़ा पैणikke sarà यह किक उप्रप मख़ति निगे हम जाना पड़ेगा बठ हम जाएंगे इधा वह भूग भी यहां से देख सकते हैं यह फूरण कच्चला हो गया थोड़ा सा पानी क्या वगा पूराइगक बगल में सब्स्जी मंडी हूं फूरा एक दम कच्चला वगया है इधर से भी जारा कि को और यह जो रोट देख रहें करा नड़े मैंसकरा के दो était रखे सकते हैं दिए पूरा कच्छे राया है इदर सेप्ष बचान अब आप लोगो दिखांगे कैसा रास्ता पो गया एक ख्राब जैसाअग कहोगा है किसी अदुथ कचरा कचरा सबतर हो गया देख सकते हैं टाउन का हाल यह सितामडी यहां पर कैसा पानी कई वह नहीं सुखेगा लुनिया ट्रोली में देख सकते हैं प्रथा कचरा सब रहता हुआ है को छापाग आख पूरा कचरा हो गया कचरा पानी अब इस दरने जाएंगे कैसे पहले तो इस देने जाना पड़ेगा नहीं तो साइड होके आप देखिए हमें इस देने होकर जाना पड़ेगा इसलिए देखा रहे हम चेरा तो देखाने वाले नहीं इसमें ब्लॉग में लेकिन देखा रहे हैं कि कैसे जाना पड़ रहा है देखिए कच्रा होके जाना पड देखिए थोरा सा पानी बरसा फिर इस तरह के नजारा मिलेगा और इस रोठो के जाते हैं ओ भाई आराम से क्या कर रहे हैं भाई आरे कुछ नहीं बना के बेज रहे हैं अच्छा ड्राइवर है हम पानी में हेल के जा रहे हैं ठीक है हो गया हो गया हो गया माई के साथ फोटो की चागिया हाँ हो गया ठीक है ठीक है अब देख सकते हैं यह गुद्री रोड है और सामने पड़ी माजीद है आपको एक नजारा देखाते हैं यहां पर और यह देख सकते हैं अभी 11 बज गया है रहे हैं कोई लोग नहीं दिख रहा है इतना कच्छरा हो गया इसे हो और यहां देखिए सामने आपको दिख रहा है क्या कीचर अब सोचिए कीश होकर जाएंगे जब सुखार था इतना भिस्म गर्मी पर रहा था तो नहीं बन रह अब देखिए पुरा कीचर हो गया है अब कैसे जागा आदमी बरसात में यह रोड भडा रहा है माटी से देख सकते हैं और इधर भी देखिए यह हो गया पुरा कच्रा का हाल यह देख सकते हैं पुरा मार्केट एकदम कच्रा कर दिया यह बड़ी माजीद है सामने यह ले भड़ाना चाते है तो यहां से खा सकते आपको व्राइटि घ्राइटि मीट मिलेगा यह से और कच्रा तह ऐसा हो गया कि मत पुछी है यह पुड़ा कच्रा हो गया है और यहां पर नुतन ओलता वह भी बंद पढ़ गया है अब किता मार्य में इंदो अल ह खुला हुआ है मात्रम यह है पूरा बंद हो चुका है अब हॉल तो चलता नहीं है और अगर शितामरी बरसात के मौसा में आप गुमना चाते हैं तो मौलूल आ सकते हैं और सामने में विभीग बजार मौल है यहां पर देख सकते हैं और यह की ओल है जो चल रहा है यहां पर स सहर में आने के लिए पूरा कच्रा हेल काना पड़ेगा देख सकते हैं लागा हुआ है तो आप आके इंज्वाइग कर सकते हैं बाखी सब अपके डिपेंड है आप हो इंज्वाइग कीजिए सितामारी सहर में